नमस्कार दोस्तों, GK GS Manthan चैनल में आपका स्वागत है। मैं पप्पू सर। भारतीय संविधान की प्रस्तावना से संबंधित अति महत्वपूर्ण प्रश्न जो विगत कई परीक्षाओं में पूछे जा चुके हैं, उनका विश्लेषणात्मक अध्ययन इस वीडियो में प्रस्तुत किया जा रहा है। और इस वीडियो में जो विश्लेषण किया जाएगा वो काफ़ी गहराई से वीडियो में विश्लेषण किया जाएगा। और अब इस वीडियो को प्रस्तुत किया जा रहा है। नमस्कार, GK GS Manthan चैनल में आपका स्वागत है। मैं पप्पू सर। भारतीय संविधान की प्रस्तावना से संबंधित ऑब्जेक्टिव प्रश्न जो विगत कई परीक्षाओं में पूछा जा चुका है, उसका व्याख्यात्मक उत्तर प्रस्तुत किया जा रहा है इस वीडियो में। पहला प्रश्न है, भारतीय संविधान का प्राधिकार स्रोत कौन है? ए राष्ट्रपति, बी भारत के लोग, सी सर्वोच्च न्यायालय, डी सरकार। इसका सही आंसर है बी भारत के लोग। भारतीय संविधान की प्रस्तावना का शुरुआत हम भारत के लोग से होता है। इसका अर्थ हुआ कि भारत के संविधान के द्वारा अंतिम स्रोत जिसके पास है, अंतिम शक्ति, वो भारत की जनता है। तो भारत में शासन का अंतिम शक्ति भारत के लोगों के पास, भारत की जनता के पास है। प्रश्न संख्या दो है, भारत के संविधान की प्रस्तावना में कहा गया है, ए सर्वसत्ताधारी समाजवादी धर्मनिरपेक्ष लोकतंत्रात्मक गणराज्य, बी लोकतांत्रिक सर्वसत्ताधारी धर्मनिरपेक्ष समाजवादी गणराज्य, सी समाजवादी लोकतांत्रिक धर्मनिरपेक्ष गणराज्य, डी सर्वसत्ताधारी लोकतांत्रिक समाजवादी धर्मनिरपेक्ष। तो इसका सही उत्तर है ए सर्वसत्ताधारी समाजवादी धर्मनिरपेक्ष लोकतंत्रात्मक गणराज्य। संविधान की प्रस्तावना में जो शब्द आया उसको अगर क्रम में सजाया जाए तो सर्वसत्ताधारी यानी संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न, समाजवादी, धर्मनिरपेक्ष, लोकतंत्रात्मक गणराज्य। ये संविधान की प्रस्तावना को क्रम में ये शब्द रखा गया है।
प्रश्न संख्या तीन है, भारतीय संविधान के किस भाग को उसकी आत्मा की आख्या प्रदान की गई है? ए प्रस्तावना, बी मौलिक अधिकार, सी राज्य के नीति निदेशक तत्व, डी संविधान के सभी अनुच्छेद। इसका सही उत्तर है ए प्रस्तावना। प्रस्तावना संविधान निर्माताओं की आकांक्षा को प्रदर्शित करता है, संविधान निर्माताओं के लक्ष्य को प्रदर्शित करता है, वे भारत की शासन व्यवस्था को किस प्रकार से स्थापित करना चाहते थे, भारतीय शासन की क्या प्रकृति हो और सरकार की क्या क्या आकांक्षाएँ और लक्ष्य हो, इसी को प्रस्तावना में समाहित किया गया है। और प्रस्तावना संविधान की व्याख्या करने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है, इसलिए प्रस्तावना को संविधान की आत्मा कहा जाता है। प्रश्न संख्या चार है, संविधान निर्माताओं ने किस पर विशेष ध्यान दिया था? ए प्रस्तावना पर, बी मूल कर्तव्य पर, सी मौलिक अधिकार पर, डी नीति निदेशक सिद्धांत पर। इसका सही उत्तर है ए प्रस्तावना पर। प्रस्तावना जैसा पिछला प्रश्न संख्या तीन में बताया गया कि संविधान निर्माताओं का जो आकांक्षा था, संविधान निर्माताओं का जो लक्ष्य था, वो प्रस्तावना में प्रतिबिंबित होता है। प्रस्तावना संविधान निर्माताओं का आकांक्षा का कुंजी है, इसलिए संविधान निर्माताओं ने सबसे अधिक बल प्रस्तावना पर दिया। प्रश्न संख्या पाँच है, संविधान के प्रस्तावना का कितनी बार संशोधन किया गया है? ए एक, बी दो, सी चार, डी छः। इसका सही उत्तर है ए एक बार। संविधान की प्रस्तावना में पहली बार और एकमात्र बार जो संशोधन हुआ है वो 42 संविधान संशोधन अधिनियम 1976 ईस्वी के द्वारा प्रस्तावना में संशोधन किया गया और प्रस्तावना में तीन शब्द जोड़ा गया, एक समाजवादी, दूसरा धर्मनिरपेक्ष के स्थान पर पंथ निरपेक्ष और तीसरा अखंडता। ये तीन शब्द बयालीसवां संशोधन के द्वारा संविधान की प्रस्तावना में जोड़ा गया। प्रश्न संख्या छः है, भारत के संविधान की प्रस्तावना में प्रथम संशोधन कब किया गया? ए 1948, बी 1951, सी 1962, डी 1976। तो इसका सही उत्तर है डी 1976। 42 संविधान संशोधन अधिनियम 1976 ईस्वी के द्वारा भारत की संविधान की प्रस्तावना में प्रथम बार और अब तक का अंतिम बार, एकमात्र बार संशोधन किया गया है प्रधानमंत्री श्रीमती इंदिरा गांधी के शासनकाल में।
प्रश्न संख्या सात है, भारतीय संविधान ने किस प्रकार के लोकतंत्र को अपनाया? ए संवैधानिक राजतंत्र, बी वंशानुगत लोकतंत्र, सी लोकतांत्रिक राजतंत्र, डी लोकतंत्रात्मक लोकतंत्रात्मक गणतंत्र। तो इसका सही उत्तर है डी लोकतंत्रात्मक गणतंत्र। संविधान की प्रस्तावना में भारत को लोकतंत्रात्मक गणराज्य घोषित किया। इसका अर्थ होता है वैसा लोकतांत्रिक देश, वैसा डेमोक्रेटिक कंट्री जिस देश के शासन के प्रधान यानी हेड ऑफ नेशन का पद वंशानुगत होता है, सॉरी, जिसके हेड ऑफ नेशन का पद निर्वाचन यानी चुनाव का होता है, वैसे देशों को लोकतांत्रिक गणराज्य कहते हैं या लोकतंत्रात्मक गणतंत्र कहते हैं। भारत के राष्ट्र प्रधान राष्ट्रपति हैं जिनका पद निर्वाचन यानी चुनाव का है, इसलिए भारत को लोकतंत्रात्मक गणतंत्र कहा जाता है। प्रश्न संख्या आठ है, प्रस्तावना का वह कौन सा प्रावधान है जो सभी वयस्क नागरिकों को मतदान का अधिकार प्रदान करता है? ए पंथ निरपेक्षता, बी प्रजातंत्र, सी समाजवाद, डी गणतंत्र। तो इसका सही उत्तर है डी गणतंत्र। गणतंत्र का अर्थ ही होता है कि जिस देश के राष्ट्र प्रधान का पद निर्वाचन का होता है और ये निर्वाचन प्रत्यक्ष होता है या अप्रत्यक्ष होता है, ये मतलब नहीं रहता है। प्रत्यक्ष निर्वाचन वाले देश के हेड ऑफ नेशन को का देश को भी गणतंत्र कहते हैं। जैसे अमेरिका के राष्ट्रपति का चुनाव ये डायरेक्ट होता है, वो भी गणतंत्र है। और भारत के राष्ट्रपति का चुनाव अप्रत्यक्ष होता है तो भारत भी गणतंत्र है। प्रश्न संख्या नौ है, वर्णित लोकतंत्र को भारतीय संविधान की प्रस्तावना में किस रूप में स्वीकार किया गया? ए राजनीतिक राजतंत्र, बी आर्थिक लोकतंत्र, सी सामाजिक राजतंत्र, डी इनमें से सभी। तो प्रश्न संख्या नौ का सही उत्तर है डी इनमें से सभी। भारतीय संविधान की प्रस्तावना में राजनीतिक राज सॉरी इसका उत्तर होगा आर्थिक लोकतंत्र। जो भारतीय संविधान की प्रस्तावना है उसमें भारत को आर्थिक लोकतंत्र के रूप में स्वीकार किया गया है, क्योंकि भारत की प्रस्तावना में कहीं पर भी राजतंत्र शब्द का बात नहीं किया गया।
प्रश्न संख्या दस है, भारतीय संविधान प्रस्तावना के अनुसार भारत के शासन की सर्वोच्च सत्ता किसमें निहित है? ए जनता में, बी मतदाता में, सी राष्ट्रपति में, डी संसद में। तो इसका सही उत्तर है ए जनता में। पहले ही प्रश्न में कहा बताया गया था कि भारत की प्रस्तावना हम भारत के लोग से शुरू होती है, इसीलिए भारत में शासन का अंतिम स्रोत, अंतिम शक्ति भारत की जनता के पास है। प्रश्न संख्या ग्यारह है, भारत की संप्रभुता, एकता तथा अखंडता को बनाए रखने तथा उसकी रक्षा करने का प्रावधान किसमें किया गया है? ए प्रस्तावना में, बी मूल अधिकार में, सी नीति निर्देशक सिद्धांत में, डी मूल कर्तव्य में। तो इसका सही आंसर है ए प्रस्तावना में। प्रस्तावना में संप्रभुता, एकता तथा अखंडता को बनाए रखने का बात कहा गया है और इसमें अखंडता शब्द 42 संविधान संशोधन अधिनियम 1976 ईस्वी के द्वारा जोड़ा गया। प्रश्न संख्या 12 है, भारत की भारतीय संविधान के प्रस्तावना से क्या स्पष्ट नहीं होता? ए संविधान का स्रोत, बी शासन के ध्येयों का विवरण, सी संविधान को लागू करने की तिथि, डी संविधान को अंगीकृत, अधिनियमित और आत्मार्पित करने की तिथि। तो इसका सही उत्तर है सी संविधान को लागू करने की तिथि, क्योंकि संविधान का प्रस्तावना को अंतिम रूप दिया गया 26 नवंबर 1949 ईस्वी को। तो इस संविधान की प्रस्तावना में 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास ईस्वी का उल्लेख है और भारत का संविधान 26 जनवरी 50 को लागू किया गया है, जिसका कोई भी वर्णन प्रस्तावना में नहीं किया गया है। प्रश्न संख्या तेरह है, भारतीय संविधान के प्रस्तावना में देश का कौन सा नाम उल्लिखित है? ए भारत और भारतवर्ष, बी भारत और इंडिया, सी भारत और हिंदुस्तान, डी हिंदुस्तान और भारतवर्ष। तो इसका सही उत्तर है बी भारत और इंडिया। जो संविधान है उसमें इस देश का दो नाम दिया गया, एक नाम भारत और दूसरा नाम इंडिया। आर्य कबीले, आर्य कबीला जो भरत कबीला था, ऋग्वैदिक काल में एक कबीला था भरत कबीला, उसी के नाम पर इस देश का नाम भारत पड़ा है और यूनानियों ने इस देश का नाम इंडिया दिया। प्रश्न संख्या चौदह है, भारतीय संविधान किसके द्वारा मान्यता प्राप्त है? ए संविधान सभा द्वारा, बी भारत की संसद द्वारा, सी भारत निर्वाचित सरकार द्वारा, डी भारत की जनता द्वारा। तो इसका सही उत्तर है डी भारत की जनता द्वारा। भारत की जनता की ओर से संविधान सभा ने संविधान को स्वीकार किया। प्रश्न संख्या पंद्रह है, भारत की सर्वोच्च सत्ता किसमें निहित है? ए भारतीय संसद में, बी राष्ट्रपति में, सी प्रधानमंत्री में, डी भारत की जनता में। तो इसका प्रश्न का उत्तर डी है, भारत की जनता में। ये प्रश्न रिपीट हो चुका है, इसीलिए इसका आंसर होगा भारत की जनता। पूर्व में भी उस क्वेश्चन पर चर्चा हो चुका है। प्रश्न संख्या सोलह है, किसे किस वर्ष में भारत एक प्रभावित प्रजातांत्रिक गणराज्य बना? ए 1947, बी 1949, सी 1950, डी 1958। तो इसका सही उत्तर है सी 1950। 26 जनवरी 1950 ईस्वी को भारत का संविधान लागू होते ही एक नया पद राष्ट्रपति का आया और ये राष्ट्रपति का पद निर्वाचन का था। डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद भारत के प्रथम राष्ट्रपति के रूप में शपथ लिए, जिसे भारत गणतंत्र बन गया। प्रश्न संख्या सत्रह है, किस संशोधन अधिनियम में भारतीय संविधान की उद्देशिका में परिवर्तन किए गए थे? ए थर्टी एट संविधान संशोधन अधिनियम 1975, बी फोर्टी संविधान संशोधन अधिनियम 1976, सी फोर्टी टू संविधान संशोधन अधिनियम 1976, डी फोर्टी फोर संविधान संशोधन अधिनियम 1978। तो इसका सही उत्तर है सी फोर्टी टू संविधान संशोधन अधिनियम 1976। पूर्व में भी ये क्वेश्चन आ चुका है कि भारतीय संविधान की उद्देशिका यानी पर जो है प्रस्तावना में, प्रियम्बल में अब तक सिर्फ एक बार संशोधन हुआ है, 42 संविधान संशोधन अधिनियम 1976 ईस्वी के द्वारा। प्रश्न संख्या 18 है, निम्नलिखित में से कौन सा एक उपलब्ध कराने के लिए संविधान की प्रस्तावना सभी भारतीय नागरिकों से वादा नहीं करती है? ए सामाजिक न्याय, बी राजनीतिक न्याय, सी विचार की स्वतंत्रता, डी पूजा की समानता। तो इसका सही उत्तर है डी पूजा की समानता। प्रस्तावना में पूजा की समानता, इक्वलिटी ऑफ वर्शिप का कहीं चर्चा नहीं है। प्रस्तावना में जो शब्द है उसमें सामाजिक न्याय है, राजनीतिक न्याय है, आर्थिक न्याय है, विचार की स्वतंत्रता है, अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता है, लेकिन पूजा की समानता की बात संविधान की प्रस्तावना में कहीं नहीं कही गई है। प्रश्न संख्या 19 है, भारतीय संविधान को संविधान सभा द्वारा कब अंगीकृत यानी एडॉप्टेड किया गया? ए 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास, बी 15 अगस्त 1950, सी 26 जनवरी उन्नीस सौ इक्यावन, डी 26 नवंबर उन्नीस सौ तिरपन। तो इसका सही उत्तर है 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास, विकल्प संख्या एक। संविधान की प्रस्तावना में जो शब्द लिखा हुआ है, आज दिनांक 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास ईस्वी, मिति मास शीर्ष शुक्ल सप्तमी, विक्रम संवत 2006 को इस संविधान सभा के द्वारा यानी एतद द्वारा इस संविधान को अंगीकृत, अधिनियमित और आत्मार्पित करते हैं। प्रश्न संख्या 20 है, भारतीय संविधान को कब पूर्ण रूप से लागू किया गया? ए 26 जनवरी 1950, बी 15 अगस्त 1950, सी 14 नवंबर उन्नीस सौ तिरपन, डी 1 जुलाई 1950। तो भारतीय संविधान का इसका सही उत्तर है ए 26 जनवरी 1950 को। 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास ईस्वी को भारत का संविधान बनकर के तैयार हो गया था और उस दिन 15 अनुच्छेद को लागू भी कर दिया गया था, इसलिए 26 नवंबर को हम लोग संविधान दिवस मनाते हैं। लेकिन कहा गया कि पूरा संविधान 26 जनवरी 1950 ईस्वी को लागू किया जाएगा और 26 जनवरी 50 को लागू करने का इसलिए निर्णय किया गया था कि कांग्रेस 26 जनवरी 1930 ईस्वी को अपना पहला स्वतंत्रता दिवस मनाया था और तब से लेके हर साल 26 जनवरी को कांग्रेस स्वतंत्रता दिवस मनाता रहा। लेकिन स्वतंत्रता हम लोग को 15 अगस्त को मिल गया, इसीलिए 26 जनवरी की तारीख को यादगार बनाए रखने के लिए संविधान सभा ने संविधान को 26 जनवरी को लागू करने का निश्चय किया। प्रश्न संख्या 21 है, भारत को गणतंत्र क्यों कहा जाता है? ए इसकी विधानमंडलों की अधिकतम संख्या जनता द्वारा प्रत्यक्ष चुनी जाती है। बी यह राज्यों का एक संघ है। सी भारतीय नागरिक मूलभूत अधिकारों का उपभोग करती है। डी यहाँ राज्य का प्रमुख निर्धारित अवधि के लिए निर्वाचित होता है। इसका सही उत्तर है डी यहाँ राज्य का प्रमुख निर्धारित अवधि के लिए निश्चित होता है। इसका पूर्व में विकल्प भी, पूर्व में भी क्वेश्चन आ चुका है कि गणतंत्र का अर्थ ही होता है जिस देश के राष्ट्र प्रधान का पद निर्वाचन का होता है उस देश को गणतंत्र कहते हैं। प्रश्न संख्या ट्वेंटी टू है, बाईस नंबर, बारह भारत किस धर्म का राष्ट्र है? ए धर्मनिरपेक्ष राष्ट्र, बी हिंदू राष्ट्र, सी हिंदू मुस्लिम राष्ट्र, डी इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही उत्तर है ए धर्मनिरपेक्ष राष्ट्र। संविधान की प्रस्तावना में भारत को धर्मनिरपेक्ष राष्ट्र घोषित किया गया है। साथ ही भारतीय संविधान के भाग तीन के मूल अधिकार में धार्मिक स्वतंत्रता के अधिकार में भी भारत के धर्मनिरपेक्ष राष्ट्र का वर्णन है। धर्मनिरपेक्ष राष्ट्र वैसे राष्ट्र को कहा जाता है जिस देश का, जिस राष्ट्र का और उस राष्ट्र की सरकार का अपना कोई धर्म नहीं हो तथा वह राष्ट्र और सरकार किसी भी धर्म विशेष के लिए कोई कार्य नहीं करता।
प्रश्न संख्या तेईस है, धर्मनिरपेक्ष का क्या मतलब है? ए, राज्य सरकार सभी धर्म के खिलाफ है। बी, राज्य सरकार द्वारा एक धर्म को स्वीकार करना। सी, राज्य सरकार द्वारा किसी धर्म को स्वीकार नहीं करना। डी, इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही उत्तर है सी, राज्य सरकार द्वारा किसी धर्म को स्वीकार नहीं करना। इसके जस्ट पहले 22 नंबर प्रश्न में भी को भी हम समझाए हैं कि धर्मनिरपेक्ष राष्ट्र का क्या मतलब होता है। प्रश्न संख्या 24 है, भारत एक धर्मनिरपेक्ष राज्य है, इसका क्या मतलब है? ए, धर्म विरोधी नागरिकों का समर्थन करना। बी, बहुसंख्यक समुदाय के धर्म का समर्थन करना। सी, अल्पसंख्यक समुदाय के धर्म का समर्थन करना। और डी, किसी भी निश्चित धर्म का समर्थन नहीं करना। ये प्रश्न का भी उत्तर व्याख्यात्मक रूप से 22 और 23 नंबर में कर दिया गया है। इसका सही उत्तर है डी, किसी भी निश्चित धर्म का समर्थन नहीं करना। प्रश्न संख्या 25 है, गणतंत्र होता है। ए, केवल एक लोकतांत्रिक गणराज्य। बी, अध्यक्षीय पद्धति शासन वाला राज्य। सी, संसदीय पद्धति शासन वाला राज्य। डी, राज्य जहां पर अध्यक्ष वंशानुगत रूप से ना हो। तो इसका सही उत्तर है डी, राज्य जहां पर अध्यक्ष वंशानुगत रूप से ना हो। वंशानुगत जहां पर राष्ट्र के प्रधान होते हैं उसको राजतंत्रात्मक कहते हैं, और जहां राष्ट्र के अध्यक्ष निर्वाचन का होता है उसको गणतंत्र कहते हैं। इस वीडियो में, प्रस्तावना के इस वीडियो में आज इतना ही। 25 नंबर तक प्रश्न, शेष 26 नंबर से अगले वीडियो में इसको समझाया जाएगा। अगले वीडियो में प्रस्तावना पर शेष प्रश्न का विश्लेषणात्मक अध्ययन होगा। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, नमस्कार।